तो हेलो गाईज वेलकम बैक टू माई न्यूव व्लॉग तो गाईज आपका भाई वापस आ गया है एक और नए व्लॉग के साथ तो गाईज आज जाने वाले हम चंदरपूर और चंदरपूर को जानने का कारण एक ही है कि आज है पॉलिस भरती और सुबह पाच बजे पॉ पॉलिस भरती की प्रैक्टिक चाल हुथी सुबह शाम अशे धावनी के लिए जा रहा था है तो गाईज अभी व्लॉग देखो लास्ट तक कि अभी निकलना भी है तो मिलते हैं फिर चंदरपूर में तो गाईज अभी चंदरपूर में आकर हूं और तो यह पीछे की लाइन लगाकर है पुटते हैं बहुत सारे हैं और हमें आना चाहिए था बारा बजे लेकिन हम अभी चार बजे चंदरपूर में पोच गए लेकिन अभी एकदम लास्ट में कड़े हैं तो गाईज अभी देखते हैं आगे कितनी देर लगती हैं अंदर जाने के लिए और और क्या लाइन देखकर ही दिमाग खरब हो गया पूरा अब कितनी देर में नंबर लगे हैं और भी पसाने तो गाईज अभी इस जो पीची की दिवाले उदर अच्चा-ची चितरे निकालकर है और आगे भी चितरे आगी दिकात हो आपका तो गाईज ये आगे ऐसे चितर निकालके है और वह भी सवच जानुरी को निकाल हुए तो इस सेड़ अधर थोड़ा अंधेर आए लेकिन तो गाईज अभी आगे आगे जाकर अभी आपको दिकात हो कितनी बड़ी लाइन है अब ब्लॉक लाश्ट तक देखा अब है अब है अब हम चलते हुजा है अब है अब है लोग हरती तो हो गई है अब है और वापत जो नापपूर में हुआ था होई इधर भी हो गया हाइट में हाइट में इकट गया तो अभी अपना एक भाई अंदर है जब वह बाहर आएगा तक चलेंगे गर तो गाईज यह जो इस जगा रात को हम रुके दें और उदर एक गेट अब उदर एक गेट जो बैरेगेट लगा कर रहे उदर से लाइन तो हम इधर बैटकर थे हैं प्यात तक लाइन थी तो आई लोग अभी तक अपना दोस्त आया नहीं दस बजी से लेकर अभी बारा बज रहे हैं बारा बज भी गया है और में लगादर दो गंटे यहां पर ही बैट करो तो गाईज अभी आपको एक शुटा सा पार्क दिका अब बताओ कमेंट में तो गाईज यह चोटा सा पार्क इधर जो खरब वाले टायर है उसका खुछत भी बना करें डीजैन से और इधर यह बाटल बाटल है बाटल का बनाया हुआ है इधर तक पार्क है और इधर एक सूर्य निकलके है तो गाईज अईज चोटा सा यह पा पन कभी टायर फेक देते हैं कभी बड़ी वाली बाटल फेक देते हैं यह वाली बाटल तो गाईज इस बाटल से पूरा इतना मत्वे से पूरे बिजैन करकर है तो गाईज अभी उसको कितनी पेर लगती वह भी पता नहीं और यह चाव में हूँ लेकिन बहुत ज्यादा भी लगिया है तो गाईज देखते हैं अभी तो हैलो गाईज वेल्कम बैक टुमाइड निव व्लॉग तो गाईज हम लोग भरती के लिए भी गहे थे और भरती वाला व्लॉग भी कंटीनू करने वाले इसमें तो गाईज अभी जाने वाला हूँ में भंडा रहा है और अ अभी साड़े ग्यारा बज गए है तो गाईज अभी मिलते आगे अच्छी जगा देखकर तो गाईज अभी बलार्शे चे बाहर निकल गया हूँ और अभी लगने वाला हो चिचपली रोड और जो यह रोड है यह जाता है पीचिचपली और जो यह मेरे पीचे वाला फर्स्टे में मेरा इस रास्ते से जाने जाने का डिस्टीजन यह मेरा फर्स्टे में इस रास्ते से जो तो गाईज अभी निकलेंगे आगे तो गाइस फाइनले अपने को यह देख सकते हैं आप हीरन और उदर भी ग्रूप है उनका तो गाइस इस सेड एक हीरन गई है और अभी इस सेड यह देख सकते हैं आप दो तिन हीरन है और तो सिंग वाले भी हीरन है और दो उनके बच्चे तो गाइस इदर का हीरन अभी किदर गया वह पता नहीं लेकिन यह देख सकते हैं आप उदर भाग रहे हैं तो गाइस अभी हम तो गाइस अभी अपने को विरन दिखे थे और वह जंगल में भाग रहे हम यहाँ से ज्यादा दूर ने मूल और तो गाइस अभी हमें चारपा जैसे हिरन दिखे थे और चारपा हिरन में से दो बच्चे थे जंगल से आने का एक खायदा हो गया है कि अपने को ऐसे चारपा जैसे दिखे और और जो चारपा जैसे दो बच्चे थे और वह थे थोड़े जंगल में इसलिए पूरे दिखाई ने दिये तो गाइस अभी आजे मूल है और यह बहुत बड़ा जंगल ही है जो चिच्पली का जंगल बूत्थे इसको तो गाइस अभी हम चलेंजे आगे अगर आजे कोई दुसरा अनिमल दिखता है तो आपको दिखाने वाला हो एका तो दिखाने वाला हो नहीं तो पिर नहीं लगा करता है और अभी तो बोट टाइम हो गया क्योंकि हर बार अगर निकलता था तो एक ने बज़े तो भी चार नो बज़े नहीं तो आट बज़े गाव से निकलता था कट्चानुर से और शाम के दो तिन बज़े उदर जो मेरा गाव है जा मेरा इक्जम की नहीं है उस चगह में पोचता था लेकिन अभी आज तो बहुत रेट होने वाला हो क्योंकि अभी जो एक बज़े वाला है और तो देखेंगे कि कितने बज़े मिने हैं उदर पोचते हैं तो गाइस व्लॉक लाश्टक देखो तो गाइस अभी मैं आकर हूँ चीचपली और अभी आज से 20 किलो मेटर पर मूल है उसके बाद एक शाटकाट रस्ता गिरता वो भी आपको बतने वाला हो आगे जाकर तो गाइस यह अभी आपको दिखाता हूँ चीचपली कैसा है एकदम छोटा साई गाव है ज्यादा तो गाइस यह हम जाएंगे मुल और मुल का रास्ता है यह वाला यह रास्ता है मुल का और यह रास्ता है है चंदरफूर तो गाइज अभी बज़ गया एक बचकर 7 मिन्ट हो गया है और हमें आने के लिए एक घंटा लगा मुल से यहां तक तो गाइज अब आगी मिलते हैं तो गाइज यहां से 10 किलिमेटर पर राजुली और यहां से कंट्यूनू दस किलिमेटर तक जंगली है तो गाइज आगे मिलते हैं अभी आपन तो गाइज अभी आकरो सिंदिवाई और अभी मेरे आगे 33 किलिमेटर लागबिड और लागबिड से पहले अभी देखेंगे अभी नास्ता करने के लिए क्योंकि बहुत देल से अभी नास्ता नहीं किया है तो कुस्त भी अभी अभी आगे मिलते हैं तो गाइज अभी रुक कर हूं में कांपा गाव में और जो यह यह जो रास्ता जाता है पाउनी को और यह से पाउनी लगबक 20 किलिमेटर पर है और तो गाइज यह मेरे पीछे वाला ब्रीज है यह ब्रीज इसके उपर से पहले एक छोटी वाली ट्रेन जाती थी, उसकी स्पीड लगबक 60 की थी, और अबी जो बंद रही है, वो सो की स्पीड वाली ट्रेन का रास्ता बंद रहा है, तो गाइज अभी आगे है मेरे तलाब, तब आगे का तलाब अभी आपको दिखाता हूं, और उस त तालाब को मराठी में बोलते है तड़ा तो अभी वो तड़ा दिखाने वाला हो तो गाइज मैंने एक दो तिन बारा इसे सोचा था कि हिंदी और मराठी मिक्स करके व्लाग बनाया जाए एक बार अगर अभी गाउ जाओंगा फिर उसके बाद एक दिन मराठी और हिंदी में झालग बनाने वाल हूं तो गाईज यह यह ओम यह टराईआ जानोब और तड़ाव मंदीर है और जाली लगा करें मुक्ष़े पकड़ने भिए और इस त्राउप से एक रास्ता है और मेर यसमίν का ऐस रास्ते से और अभी में आया इस रास्ते से तो गाईज अभी मिल दा तो गाव नई तो फिर पवनी में रूखेंगे तोड़े दिर के लिए उदर एक किला है तो अगर टाइम मिला तो किला पर भी जाएंगे क्योंकि अभी बजरे अगरे 6ज़ चार बजरे और में निकला था बारा बजे इसलिए बहुत ज्यादव देर हो गए तो जल्दी से जल्दी गाव जाना पड़ा क्यूंकि कुछ दिर में अंदिरा भी हो जाता पीर जंगल इह रहे लगता तो इसलिए मेरो को जल्दी जाना पड़ेगा तो चलो गा पॉन राजाय का किला तो गाइज अभी पास तो बज गये और अभी अगर घर नहीं गया तो गाउसी जब वापस आँगा जब मेरे पूरे एक्जाम होंगे उजिन आपको पूरा ये पॉन किला दिखाने वाला हो तो गाइज अब आगे चलेंगे अब आपको दिखात हो जो बाहर का जो तो गाइज यह ऐसी घास लगा करें और पहले बहुत सारी अलग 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 प्रकार के फूल लगा कर थे लेकिन अभी तो उतने नहीं है श्रीव फरे और तो यह ब्लैक कलर के वह है रेड कलर गे और ऐसे पूरा क्या शिवात हो कि अगरी मिलते हैं एक चलो गस लोग अज़िए पनी अज़िए पांप आप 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 झाल झाल